Hello students, welcome back again. Last video में हम लोगों ने डिस्कस किया था रिप्रोडक्शन इन फंजाई के बारे में। आज हम लोग क्या करेंगे, आज हम लोग एक एक करके हर एक क्लासेस को पढ़ने की कोशिश करेंगे, राइट। तो क्या होता है कि अगर फंजाई को ऑन द बेसिस ऑफ, लिख दीजिए on the basis of, on the basis of किस किस के बेसिस पे, on the basis of number one क्या हो जाएगा, <clears throat> नंबर वन हो जाएगा type of mycelium, type of mycelium कि माइसेलियम किस टाइप का है, types of mycelium. On the basis of mode of spore production, on the basis of mode of spore production, spore production and on the basis of their type of fruiting bodies, मतलब उनका फ्रूटिंग बॉडीज कैसा है, fruiting bodies, the types of fruiting bodies. हम लोग क्या करते हैं, on the basis of type of mycelium, मतलब माइसेलियम कैसा है या मोड ऑफ स्पोर प्रोडक्शन कैसा है या उसका फ्रूटिंग बॉडी कैसा है, इस तीन टाइप के बेसिस पे हम लोग क्या कर सकते हैं, फंजाई को टोटल चार कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। किसमें, चार कैटेगरी में हम लोग फंजाई को डिवाइड कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, टोटल चार कैटेगरी में हम लोग फंजाई को डिवाइड कर सकते हैं। सबसे पहला क्या हो जाएगा, सबसे पहला हो गया आपका फाइकोमाइसिटीज। क्या, फाइकोमाइसिटीज, फाइकोमाइसिटीज। दूसरा क्या हो जाएगा, दूसरा आपका हो जाएगा एस्कोमाइसिटीज, एस्कोमाइसिटीज। उसके बाद क्या आ जाएगा, उसके बाद आ जाएगा आपका बेसिडियोमाइसिटीज। क्या हो जाएगा, बेसिडियोमाइसिटीज। एंड फाइनली क्या हो जाएगा आपका ड्यूटेरोमाइसिटीज। क्या हो जाएगा, ड्यूटेरोमाइसिटीज, ड्यूटेरोमाइसिटीज। तो इस चार कैटेगरी में हम लोग डिवाइड कर सकते हैं। Number one phycomycetes, number two ascomycetes, number three हो जाएगा आपका बेसिडियोमाइसिटीज एंड नंबर फोर हो जाएगा आपका ड्यूटेरोमाइसिटीज। क्लियर?
अब हम लोग क्या करेंगे, एक के बाद एक हर एक चीज को हम लोग पढ़ने की कोशिश करेंगे। जैसे कि आज की अगर बात करें, आज लेक्चर में हम लोग क्या पढ़ेंगे, फाइकोमाइसिटीज। अगर मैं चाहूँ तो आपको एक ही दिन में फाइकोमाइसिटीज और एस्कोमाइसिटीज पढ़ा सकता हूँ, और एक दिन में आपको बेसिडियोमाइसिटीज या ड्यूटेरोमाइसिटीज दोनों को एक साथ पढ़ा सकता हूँ। इससे क्या होगा, लेकिन मैं ऐसा करूंगा नहीं। क्योंकि नहीं करूंगा? क्योंकि मैं हर एक दिन आपको एक एक करके ही पढ़ाऊंगा। क्यों? क्योंकि इसमें कंफ्यूजन होने के चांसेस बहुत ज्यादा है। अगर दो एक साथ दो दो करके पढ़ेंगे हम लोग तो क्या होगा, कंफ्यूजन होने के चांसेस जो है वो बढ़ जाएंगे। इसी वजह से हम लोग क्या करेंगे, बिल्कुल आराम आराम से, कोई भी दिक्कत से नहीं, बिल्कुल एकदम आराम आराम से चीज़ों को पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो आज हम लोग क्या पढ़ेंगे, आज हम लोग बेसिकली पढ़ेंगे फाइकोमाइसिटीज। तो हेडिंग डाल दीजिए फाइकोमाइसिटीज। फाइकोमाइसिटीज बहुत छोटा सा चैप्टर है, बहुत छोटा सा सेगमेंट है, चैप्टर तो नहीं, बहुत छोटा सा सेगमेंट है, लेकिन इंपॉर्टेंट है, सही। बहुत छोटा सा सेगमेंट है लेकिन इंपॉर्टेंट है। तो हेडिंग क्या डालेंगे, हेडिंग डाल देंगे हम लोग क्या, फाइकोमाइसिटीज। फाइकोमाइसिटीज, क्लियर, फाइकोमाइसिटीज। इसमें पहला पॉइंट क्या हो जाएगा, they are, they are, they are found in, they are found in, ये लोग कहाँ कहाँ पाए जा सकते हैं, दे आर फाउंड इन। पहला तो है कि ये लोग एक्वाटिक हैबिटेट में पाए जा सकते हैं। कहाँ, in aquatic habitat, in aquatic habitat. और कहाँ पाए जा सकते हैं, on decaying woods, on decaying woods, on decaying woods in moist and damp places, damp places, moist and damp places में जो डिकेइंग वुड्स होंगे उनमें पाए जा सकते हैं, ऑन डिकेइंग वुड्स। अगर वुड्स में पाए जाएंगे तो उसे हम क्या बोलेंगे, याद करो फर्स्ट लेक्चर में हमने डिस्कस किया था, उसे हम बोलेंगे एपिजाइलिक फंजाई, राइट। और थर्ड कहाँ पाए जा सकते हैं, और पाए जा सकते हैं और एज ऑब्लिगेट पैरासाइट्स। इस चीज को याद रखना, ऑब्लिगेट वाले वर्ड को याद रखना बड़े अच्छे से, और एज ऑब्लिगेट, और as obligate parasites, parasites on plants और as obligate parasites on plants. तो ये तीनों जगह पे पाए जाते हैं, एक्वाटिक हैबिटेट में पाए जा सकते हैं, डिकेइंग वुड्स में पाए जा सकते हैं और एज ऑब्लिगेट पैरासाइट्स आपके प्लांट्स में पाए जा सकते हैं, राइट, और एज ऑब्लिगेट पैरासाइट्स। अब एक्वाटिक हैबिटेट में ये क्यों पाए जाते हैं? बिकॉज इनका जो स्पोर्स होता है ना, एसेक्सुअल स्पोर, वो जू स्पोर्स होता है, जू स्पोर्स या एप्लानोस्पोर्स। तो जू स्पोर्स कहाँ पाए जाएंगे? एक्वाटिक हैबिटेट में पाए जाएंगे। तो चीजों को रिलेट करके पढ़ना होता है, राइट। दूसरा पॉइंट क्या हो जाएगा? दूसरा पॉइंट हो जाएगा the mycelium, the mycelium is aseptate. Aseptate मतलब कोई सेप्टा प्रेजेंट नहीं होगा। अब बोलो अगर माइसेलियम है और उसमें कोई सेप्टा प्रेजेंट नहीं है तो वो माइसेलियम में न्यूक्लियस कितना होगा? क्या वो न्यू-, क्या वो माइसेलियम मल्टी न्यूक्लियर नहीं होगा? क्यों? क्योंकि इसमें कोई सेप्टा प्रेजेंट नहीं है, राइट। तो याद करो हमने पढ़ा था अगर सेप्टा प्रेजेंट नहीं होगा तो क्या होगा? मल्टी न्यूक्लिएट होगा। तो obviously the mycelium is aseptate and coenocytic. क्या हो जाएगा? सिनोसाइटिक। और सिनोसिटिक का मतलब क्या होता है ये ऑलरेडी हम लोग फर्स्ट लेक्चर में पढ़ चुके हैं। सिनोसिटिक का मतलब क्या होता है? Multi nucleate condition. सिनोसिटिक का मतलब क्या होता है? Multi nucleate condition, right. Clear है? थर्ड पॉइंट क्या हो जाएगा? थर्ड पॉइंट क्या हो जाएगा? थर्ड पॉइंट क्या हो जाएगा? थर्ड पॉइंट होगा the asexual reproduction, the asexual reproduction, asexual reproduction, the asexual reproduction takes place, takes place by, asexual reproduction takes place by zoospores, by zoospores. और जूस्पोर्स कैसे होते हैं? मोटाइल होते हैं, राइट। देख रहे हैं हमने रिप्रोडक्शन में ऑलरेडी ये सब पढ़ चुके हैं, इसी वजह से कितना आसानी से इस चीजों को हम लोग अभी पढ़ पा रहे हैं। इसी वजह से मैं कहता हूँ कि बेसिक्स चीजें में पहले ध्यान देना चाहिए। अगर बेसिक्स आपका क्लियर हो जाएगा तो बाकी की चीजें करने में उतना ज्यादा टाइम आपको नहीं लगेगा, right. The asexual reproduction takes place by zoospores जो मोटाइल होता है, और, और बाय एप्लानोस्पोर्स, और बाय एप्लानोस्पोर्स।
Aplanospores कैसा होगा? नॉन मोटाइल होगा, नॉन मोटाइल होगा, राइट। एप्लानोस्पोर्स कैसा होगा? एप्लानोस्पोर्स नॉन मोटाइल होगा, राइट। फोर्थ पॉइंट क्या होगा? This spores, this spores are produced, these spores are produced, are produced endogenously. कैसे प्रोड्यूस होगा? Endogenously. These spores are produced endogenously in where? Endogenously produce हो रहा है तो कहाँ प्रोड्यूस होगा? एंडोजीनसली अगर प्रोड्यूस हो रहा है तो क्या होगा? A sac like structure, क्या कहते हैं उसे? Sporangium, in sporangium, sporangium, right. These spores are produced endogenously in sporangium. अब आप कहोगे कि सर हमने तो एप्लानोस्पोर्स को पढ़ा ही नहीं है, एप्लानोस्पोर्स को पढ़ा ही नहीं है। एप्लानोस्पोर्स के बगल में क्या लिखा है? नॉन मोटाइल। तो याद करो जब हम लोग सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ रहे थे तो उसमें नॉन मोटाइल स्पोर्स कौन कौन था? एक आपका था स्पोरेंजियोस्पोर और दूसरा आपका था, एक क्या था आपका, एक आपका था स्पोरेंजियोस्पोर्स, राइट, और दूसरा आपका था कोनिडिया, कोनिडिया। यही दो थे जो नॉन मोटाइल थे। जूस्पोर्स क्या था? मोटाइल था। तो या तो स्पोरेंजियोस्पोर हो सकता है या तो कोनिडिया हो सकता है। अब याद करो दूसरे पॉइंट में क्या लिखा है? This spores are produce endogenously. तो इन दोनों में से एंडोजीनसली कौन प्रोड्यूस हो रहा था? स्पोरेंजियोस्पोर प्रोड्यूस हो रहा था और कोनिडिया नहीं हो रहा था, तो कोनिडिया आउट हो गया और एप्लानोस्पोर्स कौन बन गया? स्पोरेंजियोस्पोर को ही हम लोग एप्लानोस्पोर्स कह सकते हैं। बेसिकली होता क्या है कि माइसीलियम का स्ट्रेन कैसा है, प्लस है माइनस है, कैसा स्ट्रेन है, कहाँ प्रोडक्शन हो रहा है, कौन सा सेल इसमें पार्टिसिपेट कर रहा है, ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स के ऊपर स्पोर्स का जो नामकरण है वो होता है। स्पोरेंजियोस्पोर को ही एप्लानोस्पोर्स कहा जाता है। अगर आपसे पूछे कि एप्लानोस्पोर्स क्या है तो आप बोल देना सीधा सीधा नॉन मोटाइल होगा और एंडोजीनस होगा, सिंपल। नॉन मोटाइल और एंडोजीनस होगा, simple. Clear? The spores are produced endogenously in sporangium. Point number 5 क्या हो जाएगा? ये था, ये तो था all about the sexual reproduction. अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होगा? In sexual reproduction, in sexual reproduction, in sexual reproduction a zygospore, a zygospore is formed, a zygospore is formed by, by the fusion, by the fusion of two gametes, two gametes, right? तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होगा, एक जाइगोस्पोर फॉर्म होगा। क्या होगा, एक जाइगोस्पोर फॉर्म करेगा by the fusion of two gametes, right? Within bracket लिखेंगे आइदर सिमिलर, मतलब ये जो गैमेट्स है ये आइदर सिमिलर हो सकते हैं। अगर सिमिलर हुआ तो इसे हम क्या बोलेंगे, either similar, either similar, similar हुआ तो क्या बोलेंगे, आइसोगैमस बोलेंगे। क्या बोलेंगे, आइसोगैमस। क्या बोलेंगे, यहाँ पे होगा नहीं, अगर सिमिलर हुआ तो देखने में अगर सिमिलर हुआ तो क्या बोलेंगे उसे, आइसोगैमस, आइसोगैमस और डिसिमिलर, डिसिमिलर। अगर डिसिमिलर हुआ तो क्या बोलेंगे, अगर डिसिमिलर हुआ तो उसे बोलेंगे एन आइसोगैमस, एन आइसोगैमस और ऊगैमस भी हो सकते हैं। और क्या हो सकते हैं, ऊगैमस भी हो सकते हैं, राइट। दोनों सिमिलर हो सकते हैं, अगर सिमिलर हुआ तो क्या बोलेंगे उसे, आइसोगैमस कंडीशन, और अगर डिसिमिलर हुआ तो क्या हो सकता है, एनाइसोगैमस भी हो सकता है और ऊगैमस भी हो सकता है। आपके NCERT में आइसोगैमस, एनाइसोगैमस, ऊगैमस दिया नहीं गया है, लेकिन हम लोग इसको डिस्कस करेंगे, बिकॉज डिस्कस नहीं करेंगे तो आपको चीजें समझ में नहीं आएगी। उससे पहले इसी पॉइंट के अंडर एक डायग्राम ड्रॉ करेंगे, दैट इज ऑफ जाइगोस्पोर की, ताकि आपको जाइगोस्पोर कैसा है, आपके जाइगोस्पोर का कोई डायग्राम NCERT में आपको नहीं दिया गया है, लेकिन हम लोग क्या करेंगे, एक डायग्राम ड्रॉ करेंगे। क्यों? क्योंकि अगर डायग्राम रहता है तो डायग्राम से हमें बहुत सारी चीजें याद हो जाती है। बेसिकली आपका जाइगोस्पोर कैसा दिखेगा, मतलब फाइकोमाइसिटीज की जाइगोस्पोर्स कैसा दिखेगा, आप भी मेरे साथ ड्रॉ कीजिए डायग्राम को। This is, this two are hyphae, और जाइगोस्पोर कैसा दिखेगा, कुछ ऐसा दिखेगा। This is the figure of what? This is a figure of zygospore. ये जाइगोस्पोर है, दिस इज द जाइगोस्पोर। और ये दो क्या है? ये दो बेसिकली आपके हाइफी हो गए, राइट। और ये जाइगोस्पोर कैसा होता है? ये डिप्लॉयड होता है। कैसा होता है? डिप्लॉयड होता है एंड कैसा होता है? नॉन मोटाइल होता है। कैसा होगा? डिप्लॉयड होगा और नॉन मोटाइल होगा, राइट। कैसा होगा? डिप्लॉयड होगा और नॉन मोटाइल होगा। इस डायग्राम को बना लीजिए, क्योंकि इस डायग्राम से आपको एग्जाम हॉल में बहुत सारी चीजें याद पड़ जाएगी, राइट। तो जैसे कि हमने कहा कि हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, आइसोगैमस, एनाइसोगैमस और उगैमस को पढ़ने वाले हैं। तो हेडिंग डाल दीजिए आइसोगैमस। पॉइंट नंबर फाइव के अंडर ही हो रहा है, ओके। पॉइंट नंबर फाइव के अंडर ही हम लोग ये सब पढ़ रहे हैं। पहला क्या हो जाएगा? Isogamous. Isogamous, what is isogamous? नाम से ही पता चला, आइसो मतलब सिमिलर होंगे देखने में। The gametes, the gametes, the gametes are similar, similar in morphology, similar in morphology but different in physiology. Similar in morphology but different in physiology. क्या होता है? मॉर्फोलॉजी क्या होता है? सिमिलर होगा और डिफरेंट इन फिजियोलॉजी। फिजियोलॉजी का मतलब क्या है? अंदर वाला जो पार्ट है, मतलब ये गोल हो गया, मोटाइल हो गया, ये भी गोल हो गया और मोटाइल हो गया, राइट। दोनों साइज में भी सेम है, मॉर्फोलॉजी वाइज भी सेम है, लेकिन ये प्लस स्ट्रेन को बिलोंग करता है और ये क्या माइनस स्ट्रेन को बिलोंग करता है। तो दोनों के मॉर्फोलॉजी वाइज तो दोनों सिमिलर है, साइज वाइज भी दोनों सिमिलर है, लेकिन दोनों की फिजियोलॉजी जो हो गया वो डिफरेंट हो गया, क्योंकि एक प्लस स्ट्रेन को बिलोंग करता है और दूसरा माइनस स्ट्रेन को बिलोंग करता है। Clear? So this is all about the isogamous, right. और क्या है?
हेडिंग डाल दीजिए। पॉइंट नंबर बी क्या हो जाएगा? एनाइसोगैमस। पॉइंट नंबर बी क्या होगा? पॉइंट नंबर बी हो जाएगा आपका anisogamous. Anisogamous. What is anisogamous condition? Anisogamous condition, <coughs> gametes, the gametes, the gametes are similar, the gametes are similar in morphology, similar in morphology, but different, different in size, different in size and physiology. ये है इसका करेक्ट डेफिनेशन। मॉर्फोलॉजी सिमिलर ही होगा लेकिन साइज और फिजियोलॉजी डिफरेंट हो जाएगा। मतलब ये भी गोल होगा, इसमें भी फ्लैजेला प्रेजेंट होगा, न्यूक्लियस, ये भी गोल होगा, इसमें भी फ्लैजेला प्रेजेंट होगा, न्यूक्लियस। फ्लैजेला प्रेजेंट हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, फ्लैजेला डजेंट मैटर। मैं ओवरऑल मॉर्फोलॉजी की बात कर रहा हूँ। फिजियोलॉजी क्या होगा? डिफरेंट होगा। ये प्लस टेन को बिलोंग करेगा, ये क्या माइनस टेन को बिलोंग करेगा, क्लियर। लेकिन साइज दोनों का डिफरेंस होगा, इसका साइज कितना बड़ा है और इसका साइज कितना छोटा है, right. So the gametes are similar in morphology, लेकिन मॉर्फोलॉजी वाइज दोनों सेम है। राउंड शेप है, flagella present, round shape, flagella present, round shape, flagella नहीं भी हो सकता है, राइट। मॉर्फोलॉजी वाइज दोनों सेम है, लेकिन साइज दोनों के डिफरेंट है एंड फिजियोलॉजी भी डिफरेंट है। इसको हम लोग क्या बोलेंगे? एनाइसोगैमस कंडीशन बोलेंगे। इसको हम लोग क्या बोलेंगे? एनाइसोगैमस कंडीशन। और एक क्या होता है? और एक होता है आपका ऊगैमस कंडीशन। क्या होता है? Oogamous condition. What is oogamous condition? Both the gametes, both the gametes are different in morphology, in morphology and in physiology. मतलब यहाँ पे मॉर्फोलॉजी भी डिफरेंट होगा और फिजियोलॉजी भी क्या होगा? डिफरेंट होगा। दूसरा पॉइंट क्या हो जाएगा? Male gamete, Male gamete is small, male gamete is small but motile, small but motile, and female gamete, female gamete is large, female gamete is large but non-motile, large but non-motile. Both the gametes are different in morphology as well as different in physiology. Male gamete जो होगा वो कैसा होगा, छोटा होगा साइज में बट मोटाइल होगा, एंड फीमेल गैमेट जो होगा वो कैसा होगा, लार्ज होगा साइज में बट नॉन मोटाइल होगा, मोटाइल होगा और ये नॉन मोटाइल होगा। और ये स्ट्रक्चर कैसा दिखेगा, ये हो गया female gamete large but non motile, और ये हो गया male gamete small but motile, right. Basically, uh, जो मेल होते हैं उसको प्लस साइन से एंड जो फीमेल होता है उसको माइनस साइन से डिनोट किया जाता है। लेकिन इस, ये दिस इज नॉट, uh, ऐसा नहीं कि मेल एंड फीमेल, बेसिकली क्या होता है कि, uh, ऐसा बोला जाता है कि जो प्लस साइन होता है वो मेल को डिनोट करता है और जो माइनस साइन होता है फीमेल को डिनोट करता है। लेकिन इन केस ऑफ फंजाई की अगर हम बात करें तो प्लस साइन, साइन जो है ये प्लस स्ट्रेन को बिलोंग कर रहा है और माइनस साइन जो है ये माइनस स्ट्रेन को बिलोंग कर रहा है, right. So this is all about isogamous, anisogamous and oogamous. अब फाइकोमाइसिटीज ग्रुप के कुछ कॉमन मेंबर्स देख लेते हैं। फाइकोमाइसिटीज ग्रुप के कुछ कॉमन मेंबर्स को देख लेते हैं। फाइकोमाइसिटीज ग्रुप के कुछ कॉमन मेंबर्स को देख लेते हैं। सम कॉमन मेंबर्स, कुछ कॉमन मेंबर्स को देख लेते हैं। पॉइंट नंबर 6, कॉमन मेंबर्स क्या क्या हो जाएगा। एक हो जाएगा आपका म्यूकर, इसका डायग्राम आपके NCERT में दिया गया है, उस डायग्राम को अच्छे से याद रखिएगा, क्योंकि क्या करेगा NCERT में म्यूकर का एक डायग्राम दिया गया है, एग्जाम के टाइम आपको क्या करेगा म्यूकर का डायग्राम दे दिया जाएगा। जो आपके NCERT में म्यूकर का डायग्राम है, what ever the diagram is, कुछ ऐसा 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 जो भी है वो दे दिया जाएगा। और यहाँ से क्वेश्चन पूछ दिया गया, which of the following characters is और are correct with respect to this diagram. Directly आपको बोला नहीं जाएगा कि Which of the following character is are correct with respect to Mucor, नहीं बोला जाएगा। आपको क्या किया जाएगा, डायग्राम दे दिया जाएगा और पूछ दिया जाएगा कि which of the following character is और are correct with respect to this diagram. तो ये आपकी जिम्मेदारी है, ये आपको याद रखना है कि ये डायग्राम किसका है। तो ये डायग्राम किसका है, ये डायग्राम है म्यूकर का। इसको NCERT में दिया गया है, अच्छे से उसको याद रखिएगा बिकॉज वहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। म्यूकर का एक स्पीसीज पाया जाता है जिसको बोला जाता है म्यूकर मुसीडो। क्या बोला जाता है? Mucor, Mucor mucedo, M U C E D O, Mucor mucedo. इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है डंग मोल्ड। क्या बोला जाता है? D U N G, dung mould, M U L M O U L D, इसको बोला जाता है डंग मोल्ड। म्यूकर का, अ, फाइकोमाइसिटीज का एक फेमस मेंबर और कौन है? राइजोपस। राइजोपस जिसको हम लोगों ने कल देखा था माइक्रोस्कोप के अंदर, क्या होता है Rhizopus? R H I Z O P U S, Rhizopus. Rhizopus को क्या बोला जाता है? राइजोपस को बोला जाता है आपका ब्रेड मोल्ड। क्या बोला जाता है? ब्रेड मोल्ड। इसे पिन मोल्ड भी कहा जाता है, एक बार चेक कर लीजिएगा, इसे पिन मोल्ड भी कहा जाता है और इसे ब्लैक ब्रेड मोल्ड भी कहा जाता है। इसे black bread mould, bread mould या ब्लैक ब्रेड मोल्ड अगर बोल दिया जाए तो उसका आंसर होगा राइजोपस। यहाँ पे ब्लैक भी लिख सकते हैं, ब्रेड मोल्ड कॉमनली कहा जाता है, लेकिन इसे अलग-अलग लोग अलग-अलग कहते हैं। ब्लैक, ब्लैक ब्रेड मोल्ड भी कहा जाता है, ब्लैक मोल्ड भी कहा जाता है, पिन मोल्ड भी कहा जाता है, लेकिन मोस्ट फेमस नाम है उसका ब्रेड मोल्ड, राइट। और क्या है? और एक है अल्बुगो। क्या है? अल्ब्यूगो, एल्बुगो। ये क्या करता है? This is a parasitic, parasitic fungi on mustard. ये क्या है? पैरासिटिक फंजाई है। किसमें? Parasitic fungi on mustard, parasitic fungi on mustard. इसको अच्छे से याद रखिएगा। तो म्यूकर मुसिडो क्या कहा जाता है? डंग मोल्ड बोला जाता है। राइजोपस को ब्रेड मोल्ड या ब्लैक मोल्ड या पिन मोल्ड, एंड एल्बुगो को पैरासिटिक फंजाई बोला जाता है on mustard, parasitic fungi on mustard. और भी बहुत सारे जो थे ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, जैसे हमने डिस्कस किया था late blight of potato, Phytophthora infestans, right. Damping off disease में डिस्कस किया था हमने क्या, पाइथियम डेबरियानम। और क्या डिस्कस किया था, downy mildew system, uh, syndrome in cereals, उसमें क्या था, उसमें था आपका कौन, uh, स्क्लेरोस्पोरा ग्रामिनिकोला था शायद, या या it was Sclerospora graminicola, right. तो कौन कौन है? अ, वही स्क्लेरोस्पोरा ग्रामिनिकोला हो गया, फाइटोफ्थोरा इन्फेस्टेंस हो गया, और आपका एल्बुगो कैंडिडा था, उसको भी हमने डिस्कस किया था। और क्या डिस्कस किया था हमने, और, और डिस्कस किया था आपने डैम्पिंग ऑफ डिजीज पाइथियम डेवरियानम। तो वो सारे के सारे मेंबर्स किसके अंदर आते हैं, वो सारे के सारे जो थे वो अंडर फाइकोमाइसिटीज आते हैं। ऑलरेडी हम लोग उस चीज़ को डिस्कस कर चुके हैं, right. So this is all about the आज का लेक्चर। तो आज का लेक्चर हम लोग यहाँ तक रखते हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, NCERT निकालेंगे और NCERT से मार्क करेंगे। कल हम लोग, अ, डिस्कस करेंगे, अ, एस्कोमाइसिटीज को, राइट। मैं चाहता तो एक ही दिन में फाइकोमाइसिटीज और एस्कोमाइसिटीज दोनों को कवर कर सकता था, लेकिन इससे क्या होगा, कंफ्यूजन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। धीरे धीरे आराम आराम से पढ़ते हैं, हमारे पास बहुत टाइम है, don't worry about it, right. तो कल हम लोग डिस्कस करेंगे एस्कोमाइसिटीज को। अ, आज का लेक्चर यहाँ तक रखते हैं, अभी NCERT से मार्क करते हैं एंड कल फिर मिलेंगे बोर्ड वर्क में। तब तक के लिए wish you all the very best and bye. Hello students, I hope आप सभी ने अपना अपना जो NCERT है उसको निकाल लिया होगा। तो आज हम लोग ने क्या डिस्कस किया, आज हम लोग डिस्कस किया किंगडम, अ, क्लास फाइकोमाइसिटीज को, राइट। यहाँ पे देख सकते हैं on the basis of morphology of mycelium, mode of spore production and fruiting bodies, हम लोग क्या कर सकते हैं, किंगडम फंजाई को अलग-अलग क्लासेस में डिवाइड कर सकते हैं। क्लियर है? हमने क्या देखा, फाइटोमाइसिस जो होते हैं वो कहाँ पाए जाते हैं, एक्वाटिक हैबिटेट में पाए जा सकते हैं, डिकेइंग वुड में पाए जा सकते हैं, पैरासिटिक्स हो सकते हैं ऑन प्लांट्स, राइट। माइसीलियम कैसा होगा, एसेप्टेट होगा और सिनोसिटिक होगा, मतलब मल्टीन्यूक्लिएट होगा। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे हो सकता है, थ्रू जूस्पोर्स जो मोटाइल होता है, और बाय एप्लानोस्पोर्स जो नॉन मोटाइल होता है। और ये स्पोर्स कैसे प्रोड्यूस होते हैं, एंडोजीनसली प्रोड्यूस होते हैं। किसके अंदर, a sac like structure called sporangium, right. Zygospore क्या है, जाइगोस्पोर एक सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का पार्ट है। वो कैसे प्रोड्यूस होगा, फ्यूजन ऑफ टू गैमेट्स। और ये जो गैमेट्स है ये सिमिलर भी हो सकते हैं मॉर्फोलॉजी में और डिसिमिलर भी हो सकते हैं। अगर सिमिलर हुआ तो क्या बोलेंगे, आइसोगैमस, और डिसिमिलर हुआ तो क्या बोलेंगे, एनआइसोगैमस या ऊगैमस, राइट। सब कॉमन एग्जांपल्स देख लिया हमने, म्यूकर, राइजोपस जिसको ब्रेड मोल्ड भी कहा जाता है, एल्बिगो जो पैरासिटिक फंजाई है ऑन मस्टर्ड, राइट। और भी आइसोगैमस, एनाइसोगैमस और ऊगैमस को इन डिटेल में हम लोगों ने डिस्कस किया है, राइट। तो मैं कहता हूँ ना कि एक बार बोर्ड वर्क होने के बाद आपको NCERT की उतनी ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी हम लोग मार्क करते हैं क्योंकि दोनों को लेके साथ चलना हमारा काम है, राइट। और जिसकी बात मैं कर रहा था, ये देखिए फिगर ए म्यूकर का है, ये वाला फिगर, इस, दिस, इस फिगर की मैं बात कर रहा था। एग्जाम में क्या किया जाएगा, इस फिगर को दे दिया जाएगा और पूछ दिया जाएगा which of the following character is और are correct with respect to this diagram. तो ये आपकी जिम्मेदारी है, आपको याद रखना है कि ये डायग्राम किसका है, ये डायग्राम है म्यूकर का, राइट। ये आपकी जिम्मेदारी है।
सो आज का लेक्चर यहाँ तक रखते हैं, राइट। फिर हम मिल रहे हैं मंडे को, दो दिन की आपके पास छुट्टी है। मैंने बोर्ड वर्क कल बोल दिया, लेकिन कल हम लोग सैटरडे संडे में हमारी छुट्टी रहेगी, हम लोग फिर से मिल रहे हैं मंडे को। तो दो दिन छुट्टी है, छुट्टी को एंजॉय कीजिए, रिवीजन करते रहिए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए, ज़्यादा स्ट्रेस या टेंशन मत कीजिएगा, ओके। आराम आराम से पढ़ते रहिए, आपका हो जाएगा, right, don't worry about it. So दो दिन की छुट्टी को एंजॉय कीजिए, wish you all the very best. फिर हम मिलेंगे मंडे को बोर्ड वर्क में, तब तक के लिए बाय।